वापसी कैसे कर सकते हैं ईशान किशन और श्रेयस अय्यर? अब ये चीज आपके लिए समझनी बहुत ज्यादा जरूरी है। क्या सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में नहीं होने का मतलब यह है कि आप मैचेस नहीं खेल सकते? इस चीज को आपको क्लियर करना जरूरी है कि ऐसा बिल्कुल नहीं है।
बिल्कुल।
कोई खिलाड़ी अगर सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में नहीं है तब भी वो मैच खेल सकता है, उसको टीम में जगह दी जा सकती है। बशर्ते बात यह है कि वो BCCI जो चाहती है वो पूरा करके दे। और BCCI ने अपनी उस मेल में ये चीज साफ लिखी थी कि जो क्रिकेटर डोमेस्टिक क्रिकेट को प्रेफरेंस नहीं दे रहा है उनके लिए शायद टीम के दरवाजे बंद ही रहेंगे। अगर ईशान किशन और श्रेयस अय्यर अभी भी डोमेस्टिक क्रिकेट खेलते हैं तो बिना सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट लिए भी वो टीम इंडिया में वापसी कर सकते हैं, उनको मैच फीस जो है दी जाती रहेगी। तो ये सिंपल सा लॉजिक है, अभी भी ऐसा नहीं है कि दरवाजे बंद हो गए हैं। आइए खेलिए और टीम में वापस जगह बना लीजिए।
बिल्कुल, और देखिए सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट जो है वो उनका खत्म हो चुका है, मतलब 2023-24 का, लेकिन वो भी मैच अगर वो खेलते हैं तो मैच फीस मिलेगी, यानी कि सालाना जो सैलरी होती है वो उनको नहीं मिलेगी श्रेयस अय्यर को और, और ईशान किशन को। लेकिन यहाँ पर अच्छी बात यह है कि बाकी के खिलाड़ियों के लिए भी एक तरीके से अलर्ट है कि भाई आप अलर्ट हो जाइए और सबसे पहले आप प्रेफरेंस दीजिए घरेलू क्रिकेट का। और यहाँ से अब बाकी खिलाड़ियों के लिए भी चेतावनी रहेगी, क्योंकि हमने देखा है कि इंजरी की वजह से हमने कई सारे मैचेस में देखा है चिराग की सबसे पहले आपने कहा ना कि जब जनवरी और फरवरी का महीना जो होता है वहां से खिलाड़ी जो है वो इंजर्ड होना शुरू हो जाते हैं। जैसे ही आईपीएल स्टार्ट होता है, यानी कि मार्च में आईपीएल स्टार्ट हो जाएगा, आप देखिएगा दो महीने लगातार आपको मैदान पर सारे खिलाड़ी देखते खेलते हुए देखेंगे। हार्दिक पांड्या जो सबसे बड़ा एग्जाम्पल आपने देखा होगा कि वर्ल्ड कप के दौरान इंजर हो इंजरी इंजर्ड हो जाते हैं और आईपीएल के दौरान वो सही हो जाते हैं।
हम्म
अब इस बार मुंबई इंडियंस की कमान संभालते नजर आएंगे।
बिल्कुल। हाँ, मुंबई इंडियंस की कमान संभालते हुए नजर जरूर आएंगे, लेकिन वो शायद जो मुंबई इंडियंस की टीम मैनेजमेंट है ना, वो भी सोच रही होगी कि यार ये जब हमने हार्दिक पांड्या को कप्तान बनाया वैसे ही जो है उल्टी गिनती शुरू हो गई हार्दिक पांड्या के लिए भी, क्योंकि चीजें जो है बहुत तेजी से बदली हैं उन सब के लिए। अब ये चीज भी है कि BCCI का ही आईपीएल है और BCCI का ही ये जो इंडियन क्रिकेट टीम है उसको भी मैनेज करने का रोल है।
बिल्कुल।
अब BCCI हम देख रहे हैं पिछले शायद 16 साल से आईपीएल चल रहा है, तब हमने देखा कि इतना ज्यादा स्ट्रिक्टनेस नहीं थी, लेकिन अब क्योंकि ये चीजें ज्यादा होने लग गई थी, अब हम देखते हैं कि आईपीएल से पहले और और ये लिस्ट छोटी नहीं है, ये सिर्फ Ishan Kishan, श्रेयस अय्यर या हार्दिक पांड्या के लिए नहीं है, ये दीपक चाहर के लिए भी ये चीजें होती हैं, केएल राहुल के साथ भी इस तरीके की चीजें होती हैं।
हम्म हमने देखा चार पांच साल से थोड़ा ज्यादा केएल राहुल के लिए भी
बहुत सारे खिलाड़ी हैं जो इस तरीके की चीजें कर रहे हैं। अब नाम यहां पर क्लैरिफाई करना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन आप लोग भी समझते हैं कि वो उन खिलाड़ियों की लिस्ट में कौन कौन से नाम शामिल हैं। तो सवाल सब पे है और आईपीएल को प्रेफरेंस नहीं देना, ये चीज साफ संदेश है। एक बार फुल स्क्रीन पर वो ग्राफिक्स भी देख लेते हैं कि इन्होंने कितने डोमेस्टिक क्रिकेट में मैच खेले हैं। Ishan Kishan first class cricket 50 match की पिचासी पारियों में तीन हजार तिरसठ रन। अब 3000 रन कोई खिलाड़ी बनाता है घरेलू क्रिकेट में, इंडियन क्रिकेट टीम में आ गए, क्या दिक्कत है और क्या चाहिए? 3000 रन बनाने के बाद अगर कोई आप सीधा आप इंडियन टीम में जगह दी जा रही है तो इसमें किसी खिलाड़ी को क्या दिक्कत होगी? ये खिलाड़ी जो होते हैं ना, शायद वो उतने पक्के नहीं है, वो इतने ज्यादा उन्होंने मैचेस खेले नहीं है। हार्दिक पांड्या 29 मैच है, सिर्फ एक हजार तीन सौ।
इनकी
इक्यावन रन है, तीस का औसत है, एक शतक है फर्स्ट क्लास क्रिकेट में, सिर्फ एक शतक। अब आप हार्दिक पांड्या को इंडियन क्रिकेट टीम में वो, क्योंकि ये सब चीजें होती भी तो अंकिता आईपीएल की वजह से ही है ना, जब आईपीएल आता है तो फिर आईपीएल में इनको जगह दे दी जाती है, फिर इंडियन क्रिकेट टीम में भी आपका आईपीएल के थ्रू ही सिलेक्शन हो जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल
उसके बाद
बिल्कुल, क्योंकि उम्मीद उम्मीद यही रहती है ना कि वहां पर बल्ला चला है तो शायद अब टीम इंडिया के लिए खेले तो वहां पर भी चले।
हम्म
लेकिन देखिए श्रेयस अय्यर ये भी सत्तर मैच खेल चुके, पांच हजार पांच सौ उनसठ रन के बैट्समैन देखने को मिले और एवरेज देखिए वो पचास से ज्यादा का रहा है। और
हाँ, और एक और चीज है अंकिता, श्रेयस अय्यर की जब बात करते हैं ना, श्रेयस अय्यर शायद वो ना ये नहीं था कि डोमेस्टिक क्रिकेट नहीं खेले हैं या इंडिया के लिए नहीं खेल रहे हैं, इनका जो मामला बिगड़ा है ना वो थोड़ा सा लेट बिगड़ा है।
हम्म हम्म समझ नहीं पाए।
ये चीज मेरे हिसाब से, क्योंकि इनका फर्स्ट क्लास करियर भी ठीक है, तेरह शतक लगाए हैं, पांच हजार पांच सौ से ज्यादा इनके बल्ले से रन निकले हुए हैं, तो हम श्रेयस अय्यर के लिए क्यों ये बातें कर रहे हैं, वो ईशान किशन के साथ नप गए शायद। ये चीज बहुत सारी इस चीज पर टॉपिक, इस चीज पर चर्चा हो रही है कि श्रेयस अय्यर क्यों आखिर इसमें आए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म
अब उनकी गलती तो है, वो गलती क्या है, क्योंकि उन्होंने कहा कि मैं फिट नहीं हूं। अब श्रेयस अय्यर कहते हैं कि मैं फिट नहीं हूं, एनसीए के पास जाते हैं, एनसीए के डॉक्टर बोलते हैं नहीं आप फिट हैं, आप फिट हैं तो आप हाँ डोमेस्टिक क्रिकेट खेल लीजिए कम से कम।
हम्म पोल खुल जाती है।
अगर आप इंडिया के लिए इंग्लैंड के खिलाफ सीरीज नहीं खेलना चाहते तो आप डोमेस्टिक क्रिकेट खेल लीजिए। कह रहे नहीं मैं फिट नहीं हूं। अब तो खेल रहे हैं ना आप, अब तो आपको खेलना पड़ेगा, अब आप जाएंगे भी, आप अपनी टीम के लिए सेमीफाइनल खेलेंगे भी। और ये चीज़ ईशान किशन के साथ नहीं थी by the way, Ishan Kishan के चक्कर में वो शायद श्रेयस अय्यर की भी पोल जो है खुलती हुई कहीं ना कहीं नजर आई है। और श्रेयस अय्यर जो कि मेरे हिसाब से, क्योंकि वर्ल्ड कप में पाँच सौ से ज्यादा रन इस खिलाड़ी ने बनाए थे अंकिता, और कितनी शानदार फॉर्म में नजर आ रहे थे श्रेयस अय्यर।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल। डबल सेंचुरी भी है, मतलब दो सेंचुरी निकली इनके बल्ले से।
हम्म हाँ, तो यहां पर श्रेयस अय्यर शायद उस चीज को देखते हुए आ, शायद पीछे पीछे निकल लिए। जैसे हम कहते हैं ना कि रोहित शर्मा और नहीं खेलेंगे तो शायद विराट कोहली को भी सीनियर की कैटेगरी में डाल दिया जाता था, अब ऐसा ही शायद यहां पर भी होता हुआ नजर आ रहा है। चलिए फिलहाल ये सब तमाम चीजें हैं। अब इशारा है बाकी खिलाड़ियों के लिए भी, ईशान किशन श्रेयस अय्यर नहीं, अब सभी लोग, सभी लोग डोमेस्टिक क्रिकेट खेलेंगे और फिर ही टीम इंडिया में एंट्री बनाने की कोशिश करेंगे।